हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, भौतिकी के लिए नोबेल पुरस्कार का ऐलान हो चुका है। ग्लोबल वार्मिंग से निपटने का रास्ता बताने वाले तीन वैज्ञानिकों को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार मिला है और ये तीनों वैज्ञानिक जो हैं, इनका, इनकी तस्वीर और इनका नाम आपके सामने है। देखिए, इनको क्यों नोबेल पुरस्कार मिला है, इसका जो सबसे मेन रीज़न है, इन्होंने ग्लोबल वार्मिंग से निपटने के लिए कुछ पॉइंट्स बताए हैं। जैसे पृथ्वी में जलवायु का फिजिकल मॉडल तैयार किया इन्होंने और जलवायु परिवर्तन पर नज़र रखने में भी मदद की है, इसीलिए इनको फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार मिला है। भौतिकी में Nobel prize जीतने वाले 2021 के वैज्ञानिकों के नाम की घोषणा हो गई है। यह पुरस्कार इस साल तीन वैज्ञानिकों को मिला है। इनका नाम स्यूकुरो मानेबे और क्लास हेसलमैन और जियोर्जियो पेरिसिक है। इसमें से जो स्यूकुरो मानेबे है और क्लास हेसलमैन ने पृथ्वी में जलवायु का फिजिकल मॉडल तैयार किया है। इससे तेज़ी से हो रहे जलवायु परिवर्तन पर नज़र रखी जा सकती है। वहीं पेरेसिक ने अणुओं से ग्रहों ग्रहों तक फिजिकल सिस्टम में होने वाले बदलाव को दिखाया है। The royal Sweden Swedish academy यह पुरस्कार नए आविष्कारों को बढ़ावा देने के लिए देती है। 2020 में फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार अमेरिका के वैज्ञानिक आंड्रिया घेज, जर्मनी के रिनार्ड गेंजेल और ब्रिटेन के रोजर पेनरोज को दिया गया था। इन सभी ने ब्लैक होल पर रिसर्च की थी। फ्रेंड्स, एक दिन पहले ही चिकित्सा के लिए नोबेल पुरस्कार का ऐलान हो चुका है और अब कौन-कौन से नोबेल पुरस्कार मिलने वाले हैं, तो इसी हफ्ते की 6 अक्टूबर, 7 अक्टूबर, 8 अक्टूबर और 11 अक्टूबर को नोबेल पुरस्कार और दिया जाएगा। 6 अक्टूबर को केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार मिलेगा, 7 अक्टूबर को साहित्य का, 8 अक्टूबर को शांति के लिए और 11 अक्टूबर को अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिलेगा। 100 साल से भी पुराना है नोबेल। 1901 से दिए जा रहे इस नोबेल पुरस्कार को royal Swedish academy of sciences देती है। इसमें करीब 10 मिलियन स्वीडिश क्राउन यानी 8.5 करोड़ रुपए की पुरस्कार राशि दी जाती है।